Hello friends, welcome to my YouTube channel Marker Point. In today's video we will discuss mole concept. Okay, so as we know chemistry में क्या होता है, बहुत सारी रिएक्शंस होती हैं। जैसे सबसे अगर एक सिंपल रिएक्शन की बात करें तो it is H two plus O two और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलके हमें क्या देते हैं, वाटर, एच टू। ठीक है, अब क्या है, लैब में हमें जब भी रिएक्शन करवानी है तो हमें कुछ ना कुछ क्वांटिटी में हाइड्रोजन और कुछ क्वांटिटी में ऑक्सीजन लेना पड़ेगा। ठीक है, तो अब देखिए, तो यहाँ पे अगर मैं इस रिएक्शन को बैलेंस करूँ, क्योंकि देखो इधर तो एक ही ऑक्सीजन है, इधर दो है, तो अगर हम बैलेंस करें इट इज़ लाइक दिस। तो यहाँ पे एक इन्फ्रेंस मैं इस रिएक्शन से ये निकाल सकती हूँ कि मेरे पास क्या है, टू मॉलिक्यूल्स हाइड्रोजन के हैं and I have one molecule of oxygen, और उससे मुझे क्या मिल रहा है, two molecules of water. Okay, तो हम मॉलिक्यूल की टर्म में कर सकते हैं। और हम क्या इन्फ्रेंस निकाल सकते हैं, क्या मैं मास की टर्म्स में बात कर सकती हूँ? जैसे हाइड्रोजन है, what is the atomic mass of hydrogen, it's one. Okay, so मेरे पास कितनी हाइड्रोजन है यहाँ पे, एच टू है तो मतलब टू हो गया, और उसके भी टू मॉलिक्यूल्स हैं, so two into two I can say it is four A M U. So four A M U आपके पास है hydrogen plus how many, how much oxygen, oxygen का मोलर मास होता है sixteen, so I have two oxygen atoms, so it is sixteen into two that is thirty two A M U. और ये मिलके क्या बना रहा है, two moles of water. So two times what is the molar mass of water, देखो हाइड्रोजन का कितना होता है वन, दो हाइड्रोजन है तो two plus sixteen, so it is two times eighteen, that comes out to be thirty six U. Okay, और I can say A M U, because A M U आपका पुराना यूनिट है and U is the new unit, unified mass. ठीक है, तो अब देखिए four A M U hydrogen thirty two A M U oxygen के साथ रिएक्ट करे तो मेरे पास क्या बन जाता है, थर्टी सिक्स ए एम यू वाटर बन जाता है। ठीक है, तो मतलब किसी भी रिएक्शन के लिए मैं दो टर्म्स में बात कर सकती हूँ। एक तो टर्म है मेरे पास मॉलिक्यूल, मतलब कि नंबर, काउंटिंग हो गई ना कि वन टू ऐसे, और एक टर्म है मेरे पास मास, कि इसका इतना अमाउंट, इसका इतना अमाउंट। ठीक है, तो इन्हीं चीज़ों को सिंप्लीफाई करने के लिए एक नया कॉन्सेप्ट बनाया गया, that is known as mole concept. और मोल क्या है आपका, एक यूनिट है। मोल क्या है, एक यूनिट है। ठीक है, जैसे एग्जैक्टली एक डजन होता है ना, डजन का मतलब क्या होता है? डजन का मतलब होता है ट्वेल्व। ओके, तो अगर हम बात करें कि I have one dozen banana, तो इसका क्या मतलब हो जाएगा? इसका मतलब हो जाएगा I have twelve बनाना। ऐसे ही अगर मैं कहूँ मेरे पास वन डजन ऑरेंज है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? I have twelve oranges. तो ऐसे ही जो मोल है that is a unit, इसकी जो वैल्यू होती है it is six point zero two three into ten raise to power twenty three. क्या नंबर है इसका? Six point zero two three into ten raise to power twenty three. जैसे डजन में फिक्स हो गया ना कि ट्वेल्व है, ठीक है, आपका सेंचुरी में फिक्स हो गया कि हंड्रेड है। ओके, ऐसे ही मोल में क्या फिक्स कर दिया हमने? एक number which is six point zero two three into ten raise to power twenty three. तो जैसे वन डजन बनाना का मतलब ट्वेल्व बनाना है, तो ऐसे ही अगर मैं बोलूँ I have one mole banana, तो मतलब कितने बनाना हो जाएँगे? Six point zero two three into ten raise to power twenty three banana हो जाएँगे। ठीक है, तो ऐसे ही वन मोल अगर मैं ऑरेंज बोल दूं तो it will mean I have six point zero two three into ten raise to power twenty three orange. Okay, so जैसे डजन है एग्जैक्टली वैसे ही मोल भी क्या है, एक नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है जो कि कितना है six point zero two three into ten raise to power twenty three. और ये जो नंबर है बहुत ही बड़ा नंबर है बेटा, ten raise to power twenty three, ठीक है, ten raise to power seven पे आपका करोड़ हो जाता है, तो ten raise to power twenty three is a quite big number. Okay, अब क्योंकि एटम्स हमारे बहुत ही छोटे हैं इसीलिए ये नंबर इतना ज़्यादा बड़ा है। ओके, सो अगर हम बात करें, suppose I have one mole carbon atoms, तो इसका क्या मतलब है कि मेरे पास कितने कार्बन के एटम होंगे? Six point zero two three into ten raise to power twenty three carbon atoms. Okay, ऐसे ही अगर मैं बात करूं I have one mole of oxygen atoms, अब ऑक्सीजन एटम्स का क्या मतलब है? सिंगल ओ एटम्स, ठीक है, तो कितने हो जाएंगे? Six point zero two three into ten raise to power twenty three oxygen atoms. Okay, अगर मैं बोलूं I have one mole oxygen molecule, now what is the difference between oxygen atom and oxygen molecule?
ऑक्सीजन एटम जो है आपका it is single O, ठीक है, और ऑक्सीजन मॉलिक्यूल क्या हो जाएगा आपका, O2 हो जाएगा। तो अगर मैं अभी भी बात किसकी हो रही है, वन मोल की ही हो रही है ना, तो जैसे वन मोल ऑरेंज और वन मोल बनाना है, सेम ऐसे ही वन मोल ऑक्सीजन एटम्स और वन मोल ऑक्सीजन मॉलिक्यूल का क्या मतलब है कि six point zero two three into ten raise to power twenty three O two के मॉलिक्यूल्स हैं मेरे पास, ठीक है। तो यहाँ पे इस बात में कंफ्यूज नहीं होना, हम टू से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे यहाँ पे, क्यों, यहाँ पे हमारी जो सबसे छोटी यूनिट है वो ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल ही है जिसकी बात कर रहे हैं हम, ठीक है। ओके बेटा, चलिए, तो हमने यहाँ से एस्टैब्लिश कर लिया है कि वन मोल जो है वो क्या है आपका six point zero two three into ten raise to power twenty three particles है या यूनिट्स हैं, कुछ भी कह सकते हैं हम, ठीक है। अब ये पार्टिकल्स कौन-कौन से हो सकते हैं, ये पार्टिकल्स हमारे Atoms भी हो सकते हैं, ये Molecules भी हो सकते हैं, ये आयंस भी हो सकते हैं, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। क्लियर? चलिए, तो let's do one question. Calculate the number of atoms present in one mole of sodium. ठीक है, सो अगर मैं यहाँ से सॉल्यूशन देखूँ तो क्या हो जाएगा, उन्होंने क्या कहा कि नंबर ऑफ Atoms कैलकुलेट करो in one mole of sodium. So I know कि वन मोल ऑफ सोडियम किसके इक्वल है, six point zero two three into ten raise to power twenty three. Okay, so क्योंकि सोडियम एटॉमिक फॉर्म में ही होता है तो हमारे पास यही हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्लियर बेटा? तो ऐसे ही अगर मैं बात करती कि मेरे पास टू मोल सोडियम है, उसमें आपके नंबर ऑफ Atoms कितने होंगे, तो ये हम कैसे कैलकुलेट करते, ठीक है, तो फिर हम क्या करते कि वन मोल जो सोडियम है उसमें तो हमारे पास है six point zero two three into ten raise to power twenty three atoms. ठीक है, टू मोल सोडियम में कितने हो जाएँगे, क्या करेंगे, इसको टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है बेटा, मल्टीप्लाई करेंगे ना, क्या बन जाएगा आपके पास, बन जाएगा twelve point zero four six into ten raise to power twenty three atoms बन जाएँगे। क्लियर बेटा? तो अब देखो, तो क्या मैं यहाँ से एक फॉर्मूला बना सकती हूँ कि जो नंबर ऑफ मोल्स है it is equal to number of particles. अब हमने पार्टिकल्स क्यों लिखा है यहाँ पे, क्योंकि बेटा एटम भी हो सकते हैं, आयन भी हो सकते हैं, मॉलिक्यूल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो number of particles divided by six point zero two three into ten raise to power twenty three. ठीक है, तो अगर मुझे नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट करने हैं, so what is the formula? It is six point, uh, number of particles divided by six point zero two three into ten raise to power twenty three. ठीक है, और एक और बात यहाँ पे, अब क्या है, ये नंबर जो है इसकी डिस्कवरी के बाद पता चला कि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है हमारे लिए। ठीक है, तो जैसे ऐसे होता है ना, आपके शहर में कोई इंपॉर्टेंट रास्ता है, ठीक है, आपके शहर की कनेक्टिविटी को बहुत अच्छा कर रहा है, तो हम क्या करते हैं, किसी ना किसी डिग्निटरी को हम वो रिस्पेक्ट देने के लिए उनके नाम पे वो उस ना, उस रोड का नाम रख देते हैं। जैसे तो यहाँ पे भी हमने क्या किया, एक साइंटिस्ट थे एवोगैड्रो, उनको रिस्पेक्ट देने के लिए उनके ऑनर में इस नंबर का नाम हमने क्या रख दिया, एवोगैड्रोज नंबर रख दिया। ठीक है, so six point zero two three into ten raise to power three का नाम क्या हो गया, एवोगैड्रोज नंबर। क्या हो गया, एवोगैड्रोज नंबर। और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं ऐसे एन ए से, कैपिटल एन और उसके सबस्क्रिप्ट में कैपिटल ए। ओके, सो यहाँ पे इस फॉर्मूला में डिनोमिनेटर में हम सिर्फ क्या लिख सकते हैं, एन ए भी लिख सकते हैं। Clear? So now let's use this formula. Question करते हैं हम। क्वेश्चन है आपका, calculate the number of moles present in three point zero one one into ten raised to power twenty-three particles of carbon. Okay, so कैसे सॉल्व करेंगे बेटा? अब देखिए, अभी हमने फॉर्मूला लिखा that number of moles, number of moles को हम जनरली स्मॉल एन से रिप्रेजेंट कर देते हैं। It is equal to number of particles divided by six point zero two three into ten raised by twenty three, जिसको हम क्या लिख सकते हैं, एन ए लिख सकते हैं। Okay, so number of moles हमें कैलकुलेट करने हैं, नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने के बने हैं, three point zero one one into ten raise to power twenty three, और एन ए की वैल्यू क्या होती है, six point zero two three into ten raise to power twenty three. तो देखिए ये तो एग्जैक्टली कैंसिल आउट हो जाएगा, और ये भी अगर आप देखो ध्यान से it is one by two, so our answer is one by two, that is zero point five mole. Okay, so अगर आपके पास three point zero one one into ten raise to power twenty three particles हैं तो वो कितने मोल्स हैं आपके, पॉइंट फाइव मोल है कार्बन के। क्लियर? अभी तक हमने क्या किया, अभी हमने नंबर मोल को नंबर से रिलेट किया है, ठीक है, कि वन मोल जो है हमने नंबर की टर्म में बात करी कि काउंटिंग में कि उसमें कितने पार्टिकल्स हैं, six point zero two three into ten raise to power twenty three, जो कि क्या होता है हमारा एवोगैड्रोस नंबर होता है, ठीक है। इसके अलावा हम मोल को मास से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे बनाना है तो हम क्या कर सकते हैं, दो तरीके से मेजर कर सकते हैं ना उनको, या तो आप एक डजन ले लो, मतलब काउंटिंग में ले लो ट्वेल्व बनाना, या तो क्या करो वन किलोग्राम ले लो, मतलब उनको वे करके ले लो, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पे भी है। तो मोल का एक रिलेशन तो हो गया नंबर, जो कि था six point zero two three into ten raise to power twenty three. इसके अलावा वन मोल जो है it is equal to gram atomic mass, ठीक है। वन मोल किसके बराबर है, gram atomic mass of particle. आप जिस भी पार्टिकल की बात कर रहे हैं उसका अगर मास आप ग्राम्स में लिख लोगे, ठीक है, तो वो भी किसके इक्वल आएगा, वन मोल के इक्वल आएगा, ठीक है। अब देखिए जैसे सपोज कार्बन की मैं अगर बात करूं तो कार्बन का मास कितना होता है, हम लिखते हैं ट्वेल्व ए एम यू या फिर सिंपली ट्वेल्व you. अगर मैं इसी को लिख लूं ट्वेल्व ग्राम, क्या लिख लूं, ट्वेल्व ग्राम, ठीक है। देखो ये ए एम यू वाला आपका क्या है, रिलेटिव एटॉमिक मास है, क्या है, रिलेटिव एटॉमिक मास। और ये जो ग्राम में हमने लिखा है it is your gram atomic mass, ठीक है। बस कुछ नहीं है बेटा, आपने जो मास की वैल्यू लर्न कर रखी है हमने उसका यूनिट बदल दिया, ए एम यू की जगह पे क्या लिख दिया हमने, ग्राम लिख दिया, ठीक है। तो कार्बन का जो ट्वेल्व ग्राम है, अभी हमने क्या लिखा था कि वन मोल किसके बराबर होता है, gram atomic mass of particle. तो अब कार्बन का ये ग्राम एटॉमिक मास है, तो मतलब यही कार्बन का क्या है, वन मोल है, ठीक है। सो वन मोल ऑफ, अगर मैं कार्बन की बात कर रही हूँ तो मैं उसको दो टर्म्स में रिप्रेजेंट कर सकती हूँ। एक तो हो गया कि मेरे पास six point zero two three into ten raise to power twenty three क्या है, Atoms हैं कार्बन के, और दूसरा क्या हो गया कि मेरे पास क्या है, ट्वेल्व ग्राम कार्बन Atoms है।
ठीक है बेटा, ऐसे ही सपोज आई हैव ऑक्सीजन, तो 1 मोल ऑक्सीजन की अगर मैं बात करूं तो again I can represent it in two ways, इधर 6.023 into ten raise to power 23 oxygen atoms, और ऑक्सीजन का मास कितना होता है बेटा, 16 होता है, तो 16 को बस ए एम यू हटा के क्या लिखना है, ग्राम लिखना है। सो 1 मोल का मतलब क्या हो जाएगा आपका, 16 ग्राम हो जाएगा। ठीक है, चलिए ऐसे ही अगर मेरे पास 1 मोल ऑक्सीजन मतलब ओ टू मॉलिक्यूल्स है, तो इसका क्या क्या मतलब है, काउंटिंग में कितने मॉलिक्यूल हो गए, 6.023 into ten raise to power 23 molecule. ठीक है, और मास में कितने हो गए बेटा, देखो सिंगल ऑक्सीजन का मास कितना होता है 16, दो ऑक्सीजन एटम्स का मास कितना हो गया 2 इंटू 16, तो मतलब 32 ग्राम। ठीक है, क्लियर। तो 1 मोल अगर मेरे पास ओ टू मॉलिक्यूल है तो उनका मास कितना हो गया है 32 ग्राम। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन की फॉर्म में करते हैं इसको। I have 24 gram carbon, ठीक है, I have 24 gram carbon, calculate number of moles. ठीक है, मेरे पास क्या है, 24 ग्राम कार्बन है, आपको क्या कैलकुलेट करना है, नंबर ऑफ मोल्स। ओके, अब देखिए, अब मुझे पता है कि for carbon 1 mole is equal to 12 grams, क्योंकि यही क्या है इसका gram atomic mass. Okay, so मतलब 12 gram of carbon is equal to 1 mole. ठीक है, तो 1 ग्राम कार्बन कितना हो जाएगा बेटा, 1/12 मोल, यूनिटरी मेथड अप्लाई करेंगे। ठीक है, तो 24 ग्राम कार्बन क्या हो जाएगा, 24 डिवाइडेड बाय 12 मोल, तो यहाँ से आपके पास आंसर क्या आ रहा है, 2 मोल। ठीक है, अब देखिए आपने मोल्स कैलकुलेट करने के लिए फाइनल में किया क्या है। अब देखो फॉर्मूला बना रहे हैं हम, सब लोग बहुत ध्यान से देखेंगे। ठीक है, मोल्स कैलकुलेट करने के लिए मैंने क्या किया, यहाँ से मेरे पास क्या आ रहा है, number of moles. So number of moles is equal to, हमने क्या किया, ये जो गिवन मास था, हमने क्या किया, गिवन मास को किससे डिवाइड किया है, ये आपका है, it is the mass of 1 mole. ये जो 12 ग्राम है ये क्या है, मास ऑफ 1 मोल।
और इसी को हम क्या बोलते हैं? मोलर मास बोलते हैं, ठीक है। वन मोल के मास को क्या बोलेंगे? मोलर मास, ठीक है। तो हर एलिमेंट के लिए बदलता रहेगा। ऑक्सीजन होता तो it would be 16 gram, nitrogen होता it should be 14 grams, ठीक है। तो फॉर्मूला मेरा क्या बन गया कि number of moles is equals to given mass divided by molar mass. Molar mass आपका क्या हो गया? जो आपका ग्राम एटॉमिक मास है, ठीक है, एक मोल का जो मास है। So this is your second formula to calculate the number of moles. Clear बेटा? वेरी इंपॉर्टेंट। ये आपको क्लास 11 12 जब तक आप केमिस्ट्री पढ़ोगे तब तक ये काम में आएगा। अब इस फॉर्मूला का यूज करते हुए कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। जैसे क्वेश्चन है, calculate the number of moles present in 44 gram of carbon dioxide, ठीक है। अब देखिए, सबसे पहले तो what is the molar mass of carbon dioxide. Molar mass मतलब मास ऑफ वन मोल। जैसे आप नॉर्मली इसका मास निकालते सेम वही बात है। तो इसमें क्या है, एक कार्बन, कार्बन का मास कितना होता है 12, दो ऑक्सीजन है, so 2 times 16, your answer will come out to be 44 gram पर मोल, क्योंकि एक मोल का मास है ना बेटा ये, ठीक है। And now what is the given mass? Given mass is also 44 grams. So यहाँ से मेरे नंबर ऑफ मोल्स क्या आ गए, given mass divided by molar mass, ठीक है। गिवन मास कितना है 44 और मोलर मास भी कितना है 44। So your answer will come out to be 1। Okay, so here we have 1 mole of carbon dioxide, ठीक है। चलो मान लो ऐसे ही इसी क्वेश्चन में हम कह देते कि calculate the number of moles comma molecules. अगर मॉलिक्यूल्स भी काउंट करने को कह देते फिर हम क्या करते, तो हमें पता है कि नंबर ऑफ मोल्स का एक और फॉर्मूला है कि number of moles is equal to number of molecules divided by N A. Okay, so अब मेरे पास नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं, 1 है। नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हमें कैलकुलेट करने हैं, divided by N A. So मेरे नंबर ऑफ Molecules बेटा कितने आ गए? Number of molecules is equal to N A, और एन ए किसके इक्वल होता है? 6.023 into ten raise to power 23। Clear बेटा? चलिए let's do one more question. Question है आपका कैलकुलेट नंबर ऑफ Atoms. बेटा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा डिफरेंट है तो सब लोग ध्यान देंगे। Calculate number of atoms present in 240 gram of ozone. ठीक है, ओजोन का क्या फॉर्मूला होता है? O three. Okay, सो 240 ग्राम हमारे पास ओजोन है, उसमें हमें नंबर ऑफ Atoms कैलकुलेट करने हैं। ठीक है, सो सॉल्यूशन में सबसे पहले तो जब आपको मास गिवन है तो मतलब हम कौन सा फॉर्मूला पहले लगाएँगे? मास बाय मोलर मास। ठीक है, तो सबसे पहले हमें क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा? मोलर मास। ठीक है, मोलर मास जैसे आप ऑक्सीजन का ओजोन का मास कैलकुलेट करते तो molar mass of ozone is equal to 3 times oxygen का mass, that is 16, and it will come out to be 48 gram per mole. ठीक है, and what is the given mass? Given mass is 240 gram. Okay, तो यहाँ से अगर हम कैलकुलेट करेंगे नंबर ऑफ मोल्स तो कितने आ जाएँगे बेटा? Given mass divided by molar mass, so 240 divided by 48, तो यहाँ से जो आंसर आएगा इट विल बी 5 मोल्स। ठीक है, अब हमें पता है कि नंबर ऑफ मोल्स से हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक छोटा सा ट्विस्ट है, ट्विस्ट तो क्या, अब देखो ओ थ्री की अगर मैं बात करूँ तो ये एटॉमिक फॉर्म में है कि मॉलिक्यूलर फॉर्म में है? मॉलिक्यूल है। ठीक है, तो यहाँ से जो मैं कैलकुलेट कर पाऊँगी वो क्या कर पाऊँगी? नंबर ऑफ Molecules कैलकुलेट कर पाऊँगी। ठीक है, so number of molecules divided by N A. Okay, so number of moles कितने हैं? 5 है, इंटू एन ए हो जाएगा तो आपके पास क्या आ जाएगा? नंबर ऑफ Molecules आ जाएगा। ओके, अब क्वेश्चन में उन्होंने हमसे पूछा क्या है? उन्होंने हमसे पूछा है नंबर ऑफ Atoms. ठीक है, तो अब देखिए कि अगर मैं बात करूँ 1 मॉलिक्यूल ऑफ ओ थ्री तो इसमें कितने Atoms हैं? 3 Atoms ऑफ ऑक्सीजन है।
ठीक है बेटा, यहाँ पे क्या है, जो स्मॉलेस्ट यूनिट है हमारी ओ थ्री है, ठीक है, तो ओ थ्री की यूनिट्स ही हम कैलकुलेट कर पाएँगे। ओके, तो उन्होंने पर पूछा क्या हमसे, हमसे पूछा है Atoms, इसीलिए हमें ये करना पड़ रहा है कि वन मॉलिक्यूल जो ओ थ्री का है उसमें कितने Atoms हैं, थ्री ऑक्सीजन एटम है, और हमारे पास टोटल मॉलिक्यूल हैं कितने, फाइव टाइम्स एन ए। ठीक है, तो एक मॉलिक्यूल में फाइव, सॉरी हमारे पास कितने टोटल मॉलिक्यूल्स हैं, फाइव टाइम्स एन ए, एक मॉलिक्यूल में तीन एटम है तो फाइव टाइम्स एन ए में कितने होंगे। So therefore number of atoms in five N A molecules कितना हो जाएगा बेटा, क्या करोगे, इस टर्म को थ्री से मल्टीप्लाई कर दोगे। ठीक है, so three into five into N A क्या हो जाएगा हमारे पास, fifteen N A atoms. Okay, अगर आपने सिर्फ मॉलिक्यूल्स निकालने होते तो हमारा आंसर यहीं तक था, पर क्योंकि Atoms निकालने हैं तो एक मॉलिक्यूल में अगर तीन एटम हैं तो इतने मॉलिक्यूल्स में कितने होंगे, इस पूरे नंबर को हमें क्या करना पड़ेगा, थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, so it will be fifteen into N A की वैल्यू पुट कर सकते हैं, six point zero two three into ten raise to power twenty three atoms of oxygen. ठीक है, यहाँ से हम मल्टीप्लाई करेंगे, then we will get the answer. Okay बेटा, सो आई थिंक आपको ये टॉपिक क्लियर है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, so please like and subscribe our channel and thank you very much.